Hello everyone, good morning. आप सभी लोगों का मोस्ट वेलकम है चैनल में E L C learning classes में। आज देखिए देखेंगे पढ़ेंगे हम लोग वॉइस का पार्ट नंबर फोर्थ वीडियो। इसके पहले पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री का वीडियो पढ़ा चुके हैं। जो नहीं देखे हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया गया, वहां देख लीजिए। या तो हमारे डिस्क्रिप्शन या तो हमारे जाइएगा प्लेलिस्ट में, वहां मिलेगा आपको बिल्कुल न्यू वॉइस, आप वहां से बिल्कुल इजी रूप में देख सकते हैं। बिल्कुल वॉइस का डेफिनेशन किए हैं, Active Voice क्या होता है, Passive Voice क्या होता है। आज हम लोग पढ़ेंगे फ्रेंड्स कि WH Words यानी क्वेश्चन वर्ड्स, जो WH words and WH family means WH जो स्टार्ट होता है उसे कहते हैं WH words. Simple present का WH words का कैसे बनाएंगे Passive Voice, उसके बारे में आज हम लोग सीखेंगे। आइए समझते हैं पहले WH words में क्या-क्या चीज आते हैं। देखिएगा WH words में से कह दिया जाए आपको, देखिए वाट, तो वाट मीन जनरली होता क्या है आपका, वाट मीन्स क्या। WH words में आप क्या आएंगे, वेयर, वेयर मीन्स कहाँ। WH words में और भी आप क्या आएंगे, when, when means कब, वाई मीन्स क्यों, हाउ मीन्स कैसे, हु मीन्स कौन, एक्सेट्रा। और भी जो भी इस टाइप के WH word आते हैं सबके क्या करेंगे, इसके बारे में सीखेंगे कैसे इसको Active से Passive Voice बनाया जाता है WH words, question words या कह सकते हैं इसको WH family के द्वारा। बिल्कुल आपको वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहना है। आपको वीडियो अच्छा लगे लाइक करके अधिक से अधिक इसको शेयर अवश्य करें और चैनल फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस अवश्य कर दें ताकि कोई वीडियो आवे सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। न्यू वीडियो आपके पास पहुंचने के लिए सब्सक्राइब करना आपको बहुत जरूरी है ताकि आपको इस चैनल के माध्यम से बहुत ज्यादा सिंपल वे में आप इंग्लिश को स्ट्रांग कर सकें, स्पोकन को भी आप अपने आप को बहुत बढ़िया कर सकें। आइए तो हम WH words family को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझेंगे इसके हम स्ट्रक्चर को। WH words क्या देखेंगे हम लोग, स्ट्रक्चर। टू एच वर्ड्स के स्ट्रक्चर देखेंगे, मीन्स बनाएंगे कैसे। सबसे पहले देखेंगे हम लोग Active Voice का। देखिए Active Voice का स्ट्रक्चर सबसे पहले क्या हो जाएगा, सबसे पहले लिखेंगे WH words.
WH words के बाद आपको देखिए Simple Present में यूज किया जाता है डू और डज का। Do does यहाँ पे क्या है, अकॉर्डिंग टू कर सकते हैं इसको एक ऑक्सिलरी वर्ब या कहिएगा इसे हेल्पिंग वर्ब कहा जाता है। तो do does को हम ऑक्सिलरी वर्ब या तो हेल्पिंग वर्ब के रूप में यूज करते हैं। प्लस सब्जेक्ट लिखना है आपको, then subject के बाद we one लिखना है, मीन्स वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखा जाता है Simple Present tense में। जब हम चेंज करेंगे आपका Active Voice का structure, V one plus object plus question mark. ये देखिए आपका खत कंप्लीट हो गया स्ट्रक्चर। फिर समझिएगा, बिल्कुल हम एक्सप्लेन स्लो मोशन में बताएँगे ताकि आपको WH Words के Active Voice का स्ट्रक्चर बिल्कुल इजी में समझ में आ जाए Simple Present tense का। Active Voice इसका है WH words plus do oblique does, जिसे ऑक्सिलरी वर्ब, ये भी मतलब ऑक्सिलरी वर्ब या तो हेल्पिंग वर्ब कहते हैं या do does लगाना है, plus subject. According to subject आपको डू और डज का यूज किया जाता है, प्लस we one verb का फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट और प्लस क्वेश्चन मार्क। ये आपका स्ट्रक्चर हो गए Active Voice का। क्या करना है आपको, इसको पूरी तरह से बॉक्स में बंद कर लेना है और अपने आप क्या कर सकते हैं, अपने कॉपी में कहीं भी डायरी में नोट्स भी बना सकते हैं बिल्कुल स्ट्रक्चर के साथ। आइए अब समझेंगे Passive Voice का स्ट्रक्चर क्या होगा। ये तो हो गया आपका Active Voice का स्ट्रक्चर। अब जब हम लोग बनाएँगे इसका Passive Voice, चेंज तो करना है आपको Active से Passive Voice, तो उसको कैसे बनाते हैं। फिर से क्या करना है आपको, WH Words लिखना है, मतलब सेम इट इज आपका जो लिखा हुआ रहेगा Active Voice WH Words, starting में आपको WH Words फिर से लिख देना है। प्लस आप देखिए यहाँ पे जो लिखे हैं जो वर्ब हेल्पिंग वर्ब लगाए हैं do does, यहाँ पे आपको क्या, क्या करना है, इज एम आर लगाना है। अब यही कहलाएगा आपका ऑक्सिलरी वर्ब या कह सकते हैं इसको आप हेल्पिंग वर्ब, ये कहलाएगा इज एम आर प्लस उसके बाद क्या करना है आपको, इज एम आर के बाद आपको ऑब्जेक्ट लगाना है। देखिए ये आपका ऑब्जेक्ट, ये आपका उसके बाद क्या लगाना है, देखिए आपको सब्जेक्ट। अब ये सब्जेक्ट जो है कहाँ से बनेगा, आपका ऑब्जेक्ट से बनेगा। जो आपका ऑब्जेक्ट है वो बन जाएगा अभी आपका सब्जेक्ट बन जाएगा। यहाँ लिखेंगे हम सब्जेक्ट प्लस प्लस लिखना है आपको, देखिए वर्ब का फोर्थ, वर्ब क्या क्या लिखेंगे हम, थर्ड फॉर्म लिखा जाता है, वर्ब का थर्ड फॉर्म प्लस बाई और प्लस क्या लिखेंगे यहाँ पे, ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट देखिए हुआ नहीं, आपका सब्जेक्ट वाला बन जाएगा आपका अब ऑब्जेक्ट। Then फिर से लगाना है आपको क्वेश्चन मार्क। आइए देखिए समझते हैं यहाँ पे कि Passive Voice का स्ट्रक्चर कैसे करेंगे। सबसे पहले आपको WH Words लगाना है, प्लस is M R जिसके ऑक्सिलरी वर्ब या तो हेल्पिंग वर्ब कहते हैं, प्लस सब्जेक्ट जो आपका ऑब्जेक्ट का बन जाएगा सब्जेक्ट। देखिए ये आपका ऑब्जेक्ट है वो आ जाएगा उठ के यहाँ पे, तो अभी आपका Passive Voice का कहा जाएगा सब्जेक्ट कहा जाएगा। प्लस आपको क्या करना है, वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाना है, plus by plus object. Object देखिए क्या हो गई, सब्जेक्ट वाला बन जाएगा आपका ऑब्जेक्ट, उसी लिख दिए ऑब्जेक्ट और कर दिए इसको ब्रैकेट में सब्जेक्ट, मतलब कि आपका हो जाता है एक्सचेंज। इसी कारण से क्या हो गया, ऑब्जेक्ट आने की बन गया सब्जेक्ट प्लस क्वेश्चन मार्क। ये हो गया आपका स्ट्रक्चर Passive Voice का, जो कि WH Words का हम देखें Active Voice का स्ट्रक्चर और WH Words का Passive Voice का स्ट्रक्चर। आइए इसको भी आपको क्या करना है, इस तरह से बॉक्स में बंद कर लेना है। जिस तरह से बंद किए आप Active Voice का स्ट्रक्चर को बॉक्स में, उसी टाइप को क्या करना है आपको Passive Voice के स्ट्रक्चर को भी बॉक्स में इस तरह से बंद कर लेना है। और बिल्कुल केयरफुल तरीके से, केयरफुल तरीके से आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है और आपको वॉइस बिल्कुल आसान लगने लगेगा। बिल्कुल आज से किसी भी वॉइस को आप बिल्कुल सिंपल तरीके से बना पाइएगा, ये मेरा गारंटी है। फिर से समझिएगा बात, WH Words का क्या हम लिखे हैं स्ट्रक्चर, कैसे इसको चेंजिंग की है। कोई टाइप का कंफ्यूजन अगर हो तो कमेंट बॉक्स में आप अवश्य हमको पूछ सकते हैं, कमेंट कीजिएगा, उसका हम रिप्लाई देंगे, उसका हम आंसर देंगे। किसी टाइप का कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य करें। और वीडियो आपको किस तरह लगा, अभी हम पढ़ाते समय आपको जब बताएंगे कुछ क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चन आपको दो तीन क्वेश्चन क्या बनाने देंगे जो कि आपको कमेंट बॉक्स से बना के दिखाना है, उससे हम समझेंगे आप कितना बढ़िया से इसको सीख पाए हैं। देखिएगा ऑक्सिलरी वर्ब का क्या बताएं हमने, Active Voice का क्या हो गया आपका स्ट्रक्चर WH Words का। सबसे पहले लगाना है आपको WH word. W word means क्या, तो देखिए पहले लिखे हैं what, where, when, why, how, who, ये चीज आपको लगाना है। Then क्या करना है आपको, देखिए do does इसको कहते हैं ऑक्सिलरी वर्ब या हेल्पिंग वर्ब, प्लस सब्जेक्ट लगाना, फिर वर्ब का first form plus object plus question mark, ये आपको यूज करना है। Passive Voice में कहा जाए WH Words, तो इसका देखिए क्या हो जाए, WH Words मतलब क्या, what, where, when, हाउ लगाना है WH Words में। प्लस अब यहाँ पे देखिए जब बनाइएगा Passive Voice तो डू के स्थान पर लगाना है आपको is M R. देखिए आपका जो ऑब्जेक्ट में है वो बन जाएगा आपका क्या बन जाएगा सब्जेक्ट, प्लस लगाना है वर्ब का थर्ड फॉर्म। बोले ना जब भी कोई पैसिव बनाना है आपको हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म ही यूज करना है। प्लस बाई प्लस ऑब्जेक्ट बन जाएगा सब्जेक्ट वाला प्लस क्वेश्चन मार्क। आइए हम समझते हैं इसके एग्जाम्पल को कि आप समझेंगे। ये हो गया आपका स्ट्रक्चर। अब हम एग्जाम्पल देखें जो कि आपको इजी में समझ में आ जाए। एग्जाम्पल देखेंगे पहले हम Active Voice का। देखिएगा फर्स्ट एग्जाम्पल आपका है वेयर, क्या बोले WH Words में क्या आ गया, where does he play cricket, where does he play cricket. देखिए अब इसको बनाना है आपका Passive Voice का बताना है कि where does he play cricket का Passive Voice क्या होगा। सबसे पहले ध्यान दीजिएगा जब WH word का अगर Active Voice में है सेम it is आपको लिख देना है Passive Voice में। मीन्स हम क्या लिखेंगे, वेयर का यहाँ लिख देंगे वेयर। Then आपको क्या लगाना, देखिए आपको यहाँ पे ऑब्जेक्ट जो बन जाएगा यहाँ पे आपका सब्जेक्ट, अकॉर्डिंग टू इसको देख के आपको इसको लगाना है helping verb is am are को। देखिए यहाँ वो क्रिकेट के बदले क्या लगेगा, इज लगेगा। तो यहाँ लिखेंगे वेयर is cricket, यहाँ पे क्या हो जाएगा देखिए क्रिकेट, वेयर इज क्रिकेट। फिर क्या लगाने बोले हैं वर्ब का थर्ड फॉर्म। देखिए प्ले का क्या हो जाएगा played, where is cricket played by. अब देखिए ही का क्या बन जाएगा यहाँ पे आपका ऑब्जेक्ट में ही का बताया था चेंज ऑफ पर्सन में ही का हिम हो जाता है। Where is cricket played by him. आइए और भी देखते हैं इसके हम एक्टिव से पैसिव पर कुछ एग्जांपल ताकि आपको इजी में इसको समझ में आ जाए, कोई क्वेश्चंस का WH Words का सॉल्व कर सकें बिल्कुल आसान तरीके से। देखिएगा नेक्स्ट आपका है what do you, what do you speak English, what do you speak English. अब देखिए WH Words का ये है Active Voice को कैसे, कैसे चेंज करेंगे हम लोग Passive Voice में। बिल्कुल आपको केयरफुल तरीके से देखना है, आप आराम से इसको समझ में आ जाएगा। देखिए है what do you speak English. सबसे पहले क्या करना है आपको WH Words आपका व्हाट लिखा हुआ है Active Voice में, तो Passive Voice में भी आपको व्हाट लिख देना है।
What के बाद देखिए आपको आना है ऑब्जेक्ट, देखिए क्या है यहाँ पे इंग्लिश है, राइट आपको इंग्लिश नहीं लिखना है, उसकी लगाना है आपको हेल्पिंग वर्ब में क्या लगाएँगे, is M R को लगाना है, तो यहाँ पे लगेगा आपका इज, तो देखिए हो जाएगा what is English, what is English. अब देखिए स्पीक का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, स्पोकन। स्पीक का थर्ड फॉर्म लगाना है आपको, हो जाएगा स्पोकन। स्पोकन में क्या लगेगा, बाय, स्पोकन बाय। देखिए यू का आपका अगर बात किया जाए, अगर चेंज the person में तो यू का यू ही होता है, तो what is English spoken by you. आइए और भी कुछ एग्जाम्पल देखते हैं हम Active से Passive Voice, ताकि आप इजी रूप में WH Words फैमिली को, WH Words question words को आप Active से Passive Voice बनाना सीख जाएँगे। हम उम्मीद करते हैं बिल्कुल आप ध्यानपूर्वक से वीडियो को देखना है और लास्ट देखना है। किसी टाइप कोई प्रॉब्लम अगर हो तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट अवश्य करें, उसकी आपको प्रॉब-, उसकी कोई भी टाइप का क्वेरी हो उसका हम सॉल्व जरूर करेंगे। Active Voice को देखिए एक और हम देखते हैं एग्जाम्पल क्या है वो देखिएगा, when, when does, when does Sita sing a song, when does Sita sing a song. अब देखिए ये हो गया आपका Active Voice का एग्जाम्पल है WH Words फैमिली का। और देखिए डज लगा मतलब यहाँ पे बिलोंग हो रहा है कि ये Simple Present Tense यानी कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस। आइए देखिए इसको बनाते हैं Passive Voice। देखिए कैसे बनाएँगे। सबसे पहले WH Words क्या है आपका व्हेन, तो आपको सेम इट इज व्हेन यहाँ पे लिख देना है। देख रहे हैं अब यहाँ देखिए प्रत्येक बार देखिए WH Words को चेंज कर, देखिए पहले क्या था वेयर के बारे में, फिर कराएँ वाट, फिर यहाँ पे देखिए व्हेन है, तो व्हेन का क्या करना है आपको व्हेन लिख देना है। व्हेन के बाद क्या करना है आपको देखना है कि यहाँ ऑब्जेक्ट क्या है, ए सॉन्ग। ए सॉन्ग आपका क्या बन जाएगा यहाँ पे आप Passive Voice में सब्जेक्ट बन जाएगा। तो अब क्या लगेगा ए सॉन्ग के साथ लगाना है आपको helping verb is am are, तो लगेगा is. When is a song, when is a song. देखिए सिंग फॉर्म क्या होगा, सिंग सैंग संग, तो यहां हो जाएगा sung. When is a song sung बाय सीता, क्या हो जाएगा देखिए बाय सीता। नेम का नेम it is same लिखा जाता है। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि हम WH Words का Active से Passive Voice कैसे चेंज करते हैं। इस टाइम को प्रॉब्लम आपको यहाँ पे आप नहीं दिखाई पड़ती। उसी टाइप का किसी कोई भी रहेगा, आप इसको इजी रूप में आप अब क्या कर सकते हैं, इसको सॉल्व कर सकते हैं, मीन्स बना सकते हैं। आइए कुछ इसमें क्या कर सकते हैं, आपको इसमें हम दे देंगे, आपको एक दो, दो क्वेश्चन देंगे बनाने के लिए। इसमें क्या करना है, आपको सॉल्व करके दिखाना है कि इसका सही क्या बनेगा। जिस टाइप का बताएँ उसी टाइप का आपको देते हैं ताकि आपको बनाने में बहुत ही इजी हो। इसको आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अवश्य आपको बताना है। दो क्वेश्चन इसी टाइप का बिल्कुल देते हैं हम Active Voice, उसका आपको WH Words का Passive Voice कमेंट करना है। उस कमेंट को हम देखते हैं, अगर आपकी कोई गलती बनाने में होगी उसको हम करेक्ट करके आपके हम रिप्लाई में देंगे, इसलिए इसको कमेंट अवश्य कीजिएगा। देखिए Active Voice का हम देते हैं बनाने के लिए WH Words का, इसका Passive Voice आपको कमेंट बॉक्स में दिखाना है बना के। जिस टाइप का आपको सिखाएँ उसी टाइप का क्वेश्चन हम दे रहे हैं। What does, what does Ram play football, what does Ram play football, इसका आपको Passive Voice दिखाना है बना के, कहाँ पे आपको कमेंट करना है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आपको बताना है। एक और देखिए आपको देते हैं हम Active Voice, ये भी आपको क्या करना है, आपको कमेंट करके दिखाना है आपको, हमको किसमें Passive Voice में दिखाना है कमेंट करके, चेंज करना है आपको Passive Voice में। नेक्स्ट देखिए आपका है how do they, how do they cook food, how do they cook food का आपको चेंज करना है। हम दिए हैं आपको Active Voice, इसका Passive Voice आपको कमेंट बॉक्स में ये दोनों करके आपको दिखाना है। आइए बढ़ते देखिए आपको ये जितने भी चीज बता WH Words चेंज कर लीजिए में, पर ये who case में ऐसा नहीं होता है। अगर आपको हु से कोई स्टार्ट अगर हो, एग्जामिनेशन में पूछता है, देखिए आपका।
क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ एग्जामिनेशन में पूछा जाता है इस ग्रामर का ये वॉइस, और साथ ही साथ कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में भी ये क्वेश्चंस Passive Voice से आते हैं, जो कि सभी के लिए बहुत जरूरी है। आइए हम देखेंगे हु वाला केस में हु का अगर आपको Active Voice का स्टार्ट हो तो उसको Passive Voice कैसे बनाते हैं। आइए देखते हैं। देखिए यहाँ पे who means होता है कौन, in Passive Voice। Passive Voice में कैसे बनाया जाए हु वाला केस में। देखिए अगर Passive Voice में हु से अगर स्टार्ट हो, आपको ध्यान देना है जब बनाएँगे Passive Voice तो हु को चेंज करके हम Passive Voice में बाई हुम लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है? देखिए हु को बाई हुम लिखा जाता है जब हम चेंज करते हैं Active से Passive Voice। आइए समझते हैं इसके स्ट्रक्चर को कि डब्ल्यू एच ओ हु का स्ट्रक्चर क्या होगा Active Voice और Passive Voice के। आइए स्ट्रक्चर देख तक देखेंगे हम लोग Active Voice का इसके स्ट्रक्चर क्या होंगे। सबसे पहले देखिए आपको लिखा हुआ रहेगा who plus who के बाद देखिए क्या लिखा होगा। हु के बाद आपको डायरेक्ट क्या करना है, मेन वर्ब लगाना है। मेन वर्ब, मेन वर्ब मतलब देखिए क्या हो गया, जिसे कह सकते हैं हम मेन वर्ब मतलब कौन काम करता है, इसका मेन क्रिया हो गया, जैसे प्लेज, कुक्स, सिंग्स, सब क्या हो गया यहाँ पे आपका हु के बाद लगाना है मेन वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट लगाना है और then क्या करना है आपको क्वेश्चन मार्क लगाना है। ये हो गया कब, जब डब्ल्यू एच ओ हु का अगर केस हो, उसका Active Voice का ये स्ट्रक्चर है who plus main verb. Main verb मतलब हो गया प्लेज, सिंग्स, कुक्स, इस टाइप का मेन वर्ब लगाना है, प्लस ऑब्जेक्ट और प्लस क्वेश्चन मार्क लगा देना है। तो ये हो जाएगा आपका क्या चीज Active Voice का स्ट्रक्चर। आइए अब समझेंगे इसी का Passive Voice का स्ट्रक्चर क्या होगा। हु वाले केस में ये काम करना है आपको, और जनरल जितने भी आपके रहेंगे जो बताएँ पहले आपको स्ट्रक्चर उसी में फॉलो करना है। सिर्फ हु में अगर चेंज रहा आपको तो पैसिव बनाने के लिए आपको बाई हुम करना पड़ता है। आइए अब समझेंगे Passive Voice का स्ट्रक्चर देखिए कैसे बनेगा। Passive Voice में सबसे पहले आपको बाई हुम लिखना है। जैसे आपको चेंज करना है Passive Voice तो लगाना है बाई हुम प्लस आपको क्या करना है इज am are, क्या लगाना बाई हुम के बाद plus is am are plus आपको लगाना है ऑब्जेक्ट और then plus आपको लगाना है वर्ब का थर्ड फॉर्म और प्लस यहाँ पे लगाना है क्वेश्चन मार्क। अब देखिए बाई क्यों लगा, देखिए बाई हम Passive Voice में आपको स्टार्ट में ही लगाना है। जब आपको हु से स्टार्ट हो क्वेश्चन वर्ड तो आपको पैसिव में बनाने के लिए हु का चेंज कर देते हैं बाई हुम में। और भी देखिए जितने भी हम लोग पढ़े WH Words में, जैसे वाट का वैट वाट किए, वेयर का वेयर किए, व्हेन का व्हेन किए, हाउ का हाउ करते हैं। तो आपको जब अगर हु का अगर दिखाई पड़े Active Voice में तो Passive Voice में हु का बाई हुम किया जाता है Passive Voice में, देन आपको is M R लगाना होता है प्लस ऑब्जेक्ट, फिर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाना है, कोई बना रहे Passive Voice तो लगाना है वर्ब का third form plus object plus आपको क्वेश्चन मार्क। आइए इसको भी क्या करना है, आपको बॉक्स में बंद कर देना है। Passive Voice के भी आपको स्ट्रक्चर को इसी तरह आपको बॉक्स में बंद कर देना है। चलिए हम लोग Passive Voice का स्ट्रक्चर को भी बॉक्स में बंद कर देते हैं। आइए फिर से एक बार समझ लेते हैं Active Voice की। जब आपको डब्ल्यू एच ओ हु से अगर स्टार्ट हो Active Voice का Simple Present Tense में, क्या बताएँ आपको, Simple Present Tense में डब्ल्यू एच हु के बाद मेन वर्ब लगाना है, मेन जो क्रिया होती है इसका मुख्य क्रिया, plus object plus question mark. यहाँ पे सब्जेक्ट की कोई आवश्यकता इसमें नहीं होती है, वो बिल्कुल ध्यान देना है। अब जब बनाइएगा Passive Voice तो आपको हु को चेंज करना है बाई हुम में। बार बार कर ध्यान दीजिए, बिल्कुल अलग है ये। हु को चेंज करना है बाई हुम में, प्लस आपको इज एम आर लगाना है अकॉर्डिंग टू आपको ऑब्जेक्ट के अनुसार इज एम आर का यूज करना है, प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाना है, प्लस क्या करना है, क्वेश्चन मार्क लगाना है। आइए अब देखते हैं इसके एग्जाम्पल को, ताकि आपको इजी में इसको समझ में आ जाए कि हम कहना क्या चाह रहे हैं। एग्जाम्पल देखिएगा है आपका Active Voice का एग्जाम्पल है। क्या देखिए शुरू किससे होगा, हु, हु प्लेज क्रिकेट। कैसे बोलते हैं कि क्रिकेट कौन खेलता है, तो यहाँ पे सब्जेक्ट का पता नहीं चलेगा। देखिए हु प्लेज क्रिकेट, इसका देखिए बनाना है आपको Passive Voice. देखिए तो कैसे बनाएँगे, हु प्लेज क्रिकेट का हु को चेंज करना है आपको बाई हुम में, हु को चेंज कर देना है किसमें आपको, बाई हुम में।
बाय हुम, अब देखिए अकॉर्डिंग टू यहाँ पे ऑब्जेक्ट में क्रिकेट है तो क्या लगेगा, इज लगेगा। बाय हुम इज, फिर क्या लगाना है आपको, ऑब्जेक्ट, तो इज क्रिकेट, उसको क्या देखिए बताया है, वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो देखिए प्ले का क्या थर्ड फॉर्म हो जाएगा, प्ले का प्लेड, फिर क्वेश्चन मार्क। क्या बन गया देखिए, by whom is cricket played. आइए और भी देखिए हम इसको देते हैं आपके Active Voice, ताकि और भी करवाते हैं Active से Passive Voice एग्जाम्पल, ताकि आपको इजी में समझ में आ जाए। शुरू किससे होगा देखिए, हु से होगा। हु कुक्स फूड मीन्स खाना कौन पकाता है, मीन्स खाना कौन बनाता है। आइए देखिए इसको हम चेंज करते हैं Passive Voice में, देखिए क्या बन जाएगा। हु का जैसे आपको दिखाई पड़े आपको Active Voice में, तो हु का आपको चेंज करना है बाई हुम में। बाई हुम क्या लगेगा देखिए, फूड के साथ इज लगेगा, बाई हुम इज फूड। अब देखिए कुक का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, कुक्ड हो जाएगा। तो by whom is food cooked, क्या लगाना है आपको फिर क्वेश्चन मार्क। आइए और भी देखते हैं ताकि आपको बिल्कुल इजी रूप में समझ में आ जाए। नेक्स्ट देखिए Active Voice आप बनाएँगे, क्या देखिए हो जाएगा आपका एग्जाम्पल। शुरू किससे करना है, हु से। आपको ये बता रहे हैं हु का केस, हु बिल्कुल अलग होता है। हु टीचेज मी, मुझे कौन पढ़ाता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, हु टीचेज मी, कौन पता, पता, पता चलता नहीं है तो क्या लिख दिए, हु टीचेज मी, मुझे कौन पढ़ाते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हु टीचेज मी है, आपको जब चेंज करना है इसको किसमें, Passive Voice में, आपको क्या बताएँ, हु का चेंज करना है आपको बाई हुम में। अब अकॉर्डिंग टू देखिए ऑब्जेक्ट क्या है, मी, तो क्या लगेगा, मी के साथ क्या लगेगा, हु टीचेस मी, देखिए क्या लगेगा उसके साथ, बाई हुम। यहाँ देखिए ऑब्जेक्ट में क्या है, आई, तो यहाँ पर लग जाएगा बाई हुम। मी का देखिए चेंज हो जाएगा किसमें आपका, मी जो है उसका क्या लगता है, एम, बाई हुम एम। एक मिनट, यहाँ पे ऐसा क्या करना है आपको।
Who teaches, ऐसा कीजिएगा फ्रेंड्स, इसको आप छोड़ देते हैं। देखिए इसका एग्जाम्पल देखिए फ्रेंड लिखना है who teaches मी, देखिए आपका सही है, ठीक है, सही होगा। लिखेंगे बाय हुम एम, इसको क्या बन जाएगा देखिए आई। अब देखिए क्या हो जाएगा, टीच का थर्ड फॉर्म टॉट, यहाँ पे क्या लिखेंगे by whom am I taught. आइए एक और एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए Active Voice का, ताकि आपको इजी में इसको समझ में आ जाए, कोई कंफ्यूजिंग हो तो वो खत्म हो जाएगा। देखिए Active Voice का सेंटेंस है who sings a song, क्या देखिए है who sings a song. देखिए इसका बनाना है Passive Voice. देखिए कैसे बनाएंगे, सबसे पहले क्या करेंगे, हु का करना होगा बाय हुम में। हु का चेंज करें, देखिए करेंगे बाय हुम। बाय हुम के बाद देखिए ए सॉन्ग है तो बाय हुम में क्या लगेगा, by whom is a song. अब देखिए क्या हो जाएगा, सिंग का थर्ड फॉर्म संग, तो क्या बन गया by whom is a song sung. देखिए सम में उसी टाइप चेंज कर रहे हैं, बाय हुम की जगह लगाना है is M R को यूज करेंगे आपके हेल्पिंग वर्ब के बाद, बाद क्या करना है आपको ऑब्जेक्ट, फिर लगाना है वर्ब का थर्ड फॉर्म क्वेश्चन मार्क। आइए दो क्वेश्चन देते हैं जो कि आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। देखिएगा एक सेंटेंस आपका Active Voice का है, क्या करना है इसको कमेंट करके इसको बताना है आपको, होमवर्क टाइप का समझ लीजिएगा। Who writes a letter, कौन एक पत्र लिखता है। इसको चेंज करना है आपको Passive Voice में और कमेंट में कमेंट करके दिखाना है। हु को चेंज करना है आपको बाय हुम में, then आपको लिख देना है। नेक्स्ट देखिए आपका Active Voice sentence है who watches the match.
मैच कौन देखता है? Who watches the match. क्या करना है दोनों आपको कमेंट में कमेंट करके बताना है दोनों का Passive Voice क्या होगा। दोनों का आपको Active से Passive Voice who who वाले केस में बताना है। उसके पहले भी आपको जो बताए थे what where when, ठीक है, उसका भी आपको Active से Passive Voice करके दिखाना है। वीडियो अच्छा लगा अभी तक लाइक नहीं किए, लाइक करके अधिक अधिक इसको शेयर करें। कोई टाइप का प्रॉब्लम हो कमेंट में कमेंट अवश्य कर दें। और भी इस टाइप का वीडियो हम आपके लिए लेते आएंगे। हमारे चैनल बने रहने के लिए चैनल में अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अवश्य कर दें और, और बेल आइकन प्रेस करें और अपने आप इंग्लिश को धीरे धीरे पूरा स्ट्रांग करें। बिल्कुल सिंपल वे में हर चीज को हम सिखाएंगे। वीडियो को लास्ट तक वॉच करने के लिए आपको thank you. It's okay.